जोहार दोस्तों, गांधी जी की 151वीं जयंती की आप सभी को शुभकामनाएं। आपको पता है, जब देश में आज़ादी की जंग चल रही थी तब भारत की एक ट्राइबल कम्युनिटी ऐसी थी जो गांधी जी के कदम से कदम मिलाकर इस लड़ाई में कूद पड़ी थी। सबसे खास बात यह है कि आज हम गांधी जी को भूल गए हैं, उनकी कई बातों को फॉलो नहीं कर रहे हैं, लेकिन यह कम्युनिटी आज भी गांधी जी के सत्य और अहिंसा को अपनाई हुई है, उनके बताए रास्ते पे चलती है और तिरंगा की पूजा करती है। यह कम्युनिटी है झारखंड की Tana Bhagat community. Senior journalist Kundan Kumar Chaudhary ने रांची से 32 किलोमीटर दूर लोयो पंचायत स्थित सकरा गांव और बीजू पाड़ा के पास चलियो सिटी गांव में विजिट किया और अपने एक्सपीरियंस शेयर किए। 1920 में जब गांधी जी झारखंड आए थे तब टाना भगत उनके संपर्क में आए और वे गांधी जी से इतने प्रभावित हुए कि उन्हें ही अपना गुरु मान लिया और तिरंगा को अपना देवता।
कैसे करेगा देखो, सवाल देवेगा। दिल्ली से, पटना से, कचहरी से, कोर्ट से, थाना से, पुलिस से, हरदी नगर, पिपनी नगर लेकर हम खड़ा है रे बाबा पास होए के
धरता तो
पूरा करते हैं। देखो हाथे लोटा लेकर हम पूरा करते हैं। शांत करो, शांत करो, शक्ति बंधो, शक्ति बंधो, शक्ति बंधो, एकदम पूरा करो, पूरा करो, पूरा करो, शक्ति बंधो, शक्ति बंधो। दिल्ली से, पटना से, कचहरी से, कोर्ट से, थाना से, पुलिस से, हरदी नगर, पिपनी नगर से देखो पास हुआ है। देखो मंजर बैठा है, मुंशी बैठा है, सदा कलम दिया है, सदा वही हम पढ़ते हो, लिखते हो, पास करते हो।
इस तरह करते हैं ये तिरंगे की पूजा। और आइए अब सुनते हैं इनके प्रार्थना गीत जो ये ग्रुप में एक साथ गाते हैं।
राज्य के आठ जिलों में फैली टाना भगत की लगभग बाईस हजार से ज़्यादा आबादी है। टाना भगत समुदाय झारखंड के आठ जिलों रांची, गुमला, लातेहार, लोहरदगा, चतरा, पलामू, खूंटी और सिमडेगा में रहते हैं। ये प्रकृति के बहुत करीब रहते हैं, साफ सफाई को अपनाते हैं और पूरी तरह से सात्विक भोजन अपनाते हैं और अभी तक इनके समुदाय में एक भी सदस्य कोरोना पॉजिटिव नहीं पाया गया है। इनके मास्क भी बिल्कुल नेचुरल रहते हैं, पत्ते से बने हुए। पहले के ज़माने में कम्युनिकेशन के लिए घंटी का प्रयोग करते थे और ये आज भी सभी लोगों को एकत्रित करने के लिए घंटे का प्रयोग करते हैं। ये मांस मछली ही नहीं, लहसुन प्याज भी नहीं खाते हैं। दारू हड़िया इस समुदाय में निषेध है। अहिंसा, परिश्रम और सात्विकता ही इनकी जीवन शैली है। आज भी वैसी ही है जैसी सौ साल पहले थी। आज भी यह समुदाय वही खाता है जो वे खुद उपजाते हैं। खेती ही इनका मुख्य पेशा है। अपने खेतों में ये धान, गेहूं, मक्का, आलू और अन्य सब्जियां उगाते हैं। शुद्धता इतनी कि यहाँ के लोग सिंदूर के जगह चंदन का उपयोग करते हैं। साफ सफाई का खास तौर से ध्यान रखते हैं। घर में घुसने से पहले पैर धोना अनिवार्य है। गंदगी कहीं छुप ना पाए, इसके लिए इस समुदाय के सभी लोग सफ़ेद कपड़े का प्रयोग करते हैं। बच्चे, बूढ़े और सभी लोग हमेशा सफ़ेद कपड़े ही पहनते हैं। किसी भी अनाज, हरी सब्जियां या सामान को घर के अंदर रखने से पहले ये बाहर ही अच्छी तरीके से साफ़ कर लेते हैं और उसे धो लेते हैं। मीन्स आज जो चीज़ें हम फॉलो कर रहे हैं वो सभी ये कई सालों से फॉलो करते आ रहे हैं। यही एक मेन कारण है कि इनके समुदाय में एक भी कोरोना पॉजिटिव केस नहीं मिला है। इनकी सबसे ज़्यादा देखने लायक जो चीज़ है वो है इनकी एकता। आज तक इनके बीच कभी भी लड़ाई या झगड़ा नहीं हुआ है। एक भी केस थाना अभी तक नहीं पहुंचा है और अभी तक इस ज़माने में भी ये ताले का प्रयोग नहीं करते हैं। मीन्स ये अपने घर को हमेशा खुला रखते हैं, लॉक नहीं करते हैं। झारखंड में दैनिक भास्कर अखबार के नौ साल पूरे होने पर झारखंड के अमर शहीदों के परिवार को रांची बुलाकर सम्मानित किया गया, जिनमें से एक जतरा टाना भगत के वंशज विश्वा टाना भगत जी थे। टाना भगत आंदोलन की शुरुआत जतरा टाना भगत ने की थी। 1914 में आंदोलन कर आदिवासियों को अंधविश्वास और शराब से दूर किया, अंग्रेजों के खिलाफ आंदोलन किया। 1916 में वे गिरफ्तार हो गए। आशा करती हूँ गांधी जयंती पे किया गया ये विशेष अपलोड आपको पसंद आएगा। कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मिलते हूँ अगले वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत, जय जोहार।